ये एक ऐसा विषय था जो काफी ज्यादा सुर्खियों में रहा। हालांकि मतलब कारण जो भी है, लेकिन आपको मालूम होगा कि भारत सरकार 25 फरवरी के दिन IT act 2000 की धारा 69 ए को ध्यान में रखते हुए कुछ रूल्स लेके आई थी और उन रूल्स के तहत यह कहा गया था कि जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनको अपने यहां पर ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर्स रखने होंगे, आपत्तिजनक कंटेंट हटाना होगा, ओरिजिन ऑफ सोर्स बताना होगा कि वो कंटेंट कहां से आया। और ऐसी स्थिति में बहुत सारी सोशल मीडिया कंपनीज जो हैं वो भारत सरकार के खिलाफ हो गई थी, जिनमें से twitter भी एक है, जिन्होंने शुरुआत में इन बातों को मानने से मना कर दिया था कि हम ऐसा नहीं करेंगे। और भारत सरकार और twitter के बीच लंबे समय से चली आ रही इसी सोशल मीडिया गाइडलाइंस को लेकर के जो खींचतान है, इस खींचतान में अभी एक ऐसी घटना हुई जिसके चलते हुए बहुत ज्यादा मार्केट में मतलब सुर्खियां तैर गई कि यह सरकार विरोधी कार्य किया किसके द्वारा, twitter के द्वारा। तो आइए, सरकार विरोधी था या नहीं ये तो मैं आपको सारी की सारी पूरी न्यूज सुनाऊंगा, आप खुद से एनालाइज करिएगा। मेरा काम आपको बताना है कि घटना क्या थी और कौन सी घटना के लिए पूरा मामला तूल पकड़ा। वेंकैया नायडू, राज्यसभा के चेयरमैन और भारत के उपराष्ट्रपति, इनके नाम के आगे ब्लू टिक लगा हुआ था। उस ब्लू टिक को twitter ने हटा दिया। क्या है, आइए मैं बताता हूं। साथियों, twitter ने किसके अकाउंट से ब्लू बैज वेरिफिकेशन हटा करके वापस लौटा दिया था, तो वो है भारत के उपराष्ट्रपति। दो घंटे बाद वापस पकड़ा दिया गया। ब्लू बैज होता क्या है मैं आपको बताता हूं। आपने बहुत बार सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे सेलिब्रिटीज को देखा होगा, उनके मतलब जो सेलिब्रिटीज जो होती हैं उनके twitter अकाउंट्स के ऊपर एक blue tick लगा होता है। कैसे लगा होता है, जैसे मैं आपको बताता हूं, एक बार के लिए आप ऐसे देखिए, यहां लिखा हुआ है एम वेंकैया नायडू और इसके आगे blue tick. इस blue tick का जो लोग मतलब नहीं समझते उन्हें मैं बता देता हूं होता क्या है इसका मीनिंग। होता क्या है साथियों, असल में जब आप लोग किसी भी व्यक्ति को फॉलो करते हैं तो बड़ा डाउट ये होता है, जैसे मेरे पास भी बहुत सारे बच्चे जब मतलब Telegram पर मैसेज करते हैं, अब आ, मेरे पास दो Telegram चैनल चल रहे हैं, जैसे जीके भाई ankit avasthi सर दो लाख बच्चे हैं, है ना, ankit avasthi सर पर पचास साठ हजार बच्चे हैं। अब कोई बच्चा उनमें से ढूंढ करके मुझे पर्सनल कोई मैसेज भेज रहा है, अब मैसेज भेज रहा है तो मुसीबत यह है कि बहुत सारे लोगों ने Telegram पर मेरे नाम से बहुत सारे ग्रुप बनाए हुए हैं, बहुत सारे ग्रुप बनाए हुए हैं, तो मेरे नाम से फेसबुक पर भी जीके भाई ankit avasthi सर चल रहा है, मतलब जो कि मेरे द्वारा बनाया हुआ नहीं है। तो होता क्या है मुसीबत कि अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो किसी से तो दिक्कत यह हो जाती है कि वो व्यक्ति सही है या फर्जी है नहीं पता, और ऐसी स्थिति में बहुत ज्यादा चीटिंग्स हो जाती हैं। जैसे मान लीजिए कि कई बार बच्चे फोन मैसेज करते हैं, पूछते हैं सर ये आप ही होना, तो अब ये बात सुनकर के मुझे भी लगता है कि चलिए कम से कम बच्चे को ये तो पता है कि फेक भी कोई चीज होती है। लेकिन कई बच्चे, अरे ये तो सर का ही नाम है, मैंने दो लाख लोगों में ढाई लाख लोगों में सर को खोज लिया तो चलिए मैसेज कर लेते हैं। अब वो किसी और के लपेटे में आ गया क्योंकि कईयों ने ankit avasthi नाम रख रखा है। ankit avasthi नाम से कोई मतलब यूट्यूब चैनल पे कम से कम कोई दसों चैनल बने हुए हैं, ठीक है, और मतलब सब तरह से चैनल बने हुए हैं, कहीं व्हाट्सएप चल रहा है, मतलब Telegram चल रहा है, कहीं कुछ चल रहा है, कुछ ना कुछ जा, जारी जरूर है।
ये फेक चीज है। ऐसी स्थिति में Telegram, ये क्या कहते हैं आपका इसको, फेसबुक, इन्होंने व्यवस्था क्या करी, Telegram सॉरी twitter और फेसबुक ने व्यवस्था क्या करी कि अपने जो भी ऐसे लोग थे जिनके फॉलोअर्स बहुत ज्यादा हैं, मेरे तो ढाई लाख फॉलोअर्स हैं, इनके तो मिलियंस में फॉलोअर्स होते हैं। अब इन फॉलोअर्स को कंफ्यूजन ना हो कि किस आदमी के उन्होंने ट्वीट को रीट्वीट कर दिया या किसके ट्वीट पर कमेंट कर दिया, कहीं वो फर्जी तो नहीं। ऐसी स्थिति में इन्हें एक व्यवस्था दी गई जिसे blue tick कहते हैं। blue tick व्यवस्था के तहत यह ऑथराइज हो जाता है कंपनी के द्वारा लोगों को बताने के लिए कि यह वही ओरिजिनल व्यक्ति है जिसको आप फॉलो कर रहे हैं, जिससे कि आप लोगों को गलतफहमी ना हो। गलती से मान लीजिए कल को प्रधानमंत्री के नाम से कोई मतलब वो आ गया कि भाई ट्वीट नाम आ गया, लेकिन पता चला कि वो प्रधानमंत्री का थी नहीं और बवाल हो गया। ऐसी स्थिति से बचने के लिए यह व्यवस्था फेसबुक के पास भी है और आपके twitter के पास भी है। twitter ने वर्ष 2017 में यह व्यवस्था हटा दी थी, सस्पेंड कर दी थी। मतलब यह हुआ कि वो रिव्यू नहीं कर रही थी, जिनको blue tick दे दिया दे दिया, उसके बाद में वो blue tick बांट नहीं रहा था। उसके बाद में 2020 में लोगों के कहने पर कि भाई आपकी इस कमी के कारण बहुत सारी मुसीबतें हो रही हैं, twitter ने फिर से कहा कि ठीक है चलिए, अगर आप लोग कह रहे हैं तो हम वापस से blue tick व्यवस्था लेके आते हैं। और ऐसी स्थिति में blue tick व्यवस्था में उन्होंने कुछ नियम कानून बनाए। नियम कानून ये बनाए कि अगर कोई व्यक्ति छह महीने तक twitter पर इनएक्टिव है, मान लीजिए अब जैसे मेरा भी twitter अकाउंट है लेकिन वो once in a blue moon चलता है, मुझे ही नहीं पता है कि मतलब मैंने आखिरी ट्वीट क्या किया था, है ना। तो अब आप कई दिनों से इनएक्टिव हैं, तो कई दिनों से आप इनएक्टिव हैं तो twitter आपका blue tick हटा देगा। blue tick हटा देगा से मतलब हुआ कि आपने अगर उस पर कोई एक्टिविटी लगातार छह महीने से जारी नहीं है तो फिर वो आपका डेड अकाउंट है। ऐसी स्थिति में आपको blue tick का कोई फायदा भी नहीं हो रहा है, तो फिर क्यों आपको दिया जाए, blue tick हटा दिया जाएगा। ये इसकी पॉलिसी है। और इस पॉलिसी के चलते वेंकैया नायडू जी, साथ में इनके जो मतलब सरसंघ चालक हैं, मतलब जो आरएसएस के कई बड़े प्रतिष्ठित नेता जो हैं, उनके यहां से blue tick हट गए। इनके blue tick हटना ये अपने आप में इस बात को दिखाता है। और दूसरी बात, जैसे ही वापस इनके शिकायत की गई तो वापस blue tick लौटा दिया जाना, यह दिखाता है कि कहीं ना कहीं इस घटना में कोई ना कोई और चालबाजी भी छिपी हुई थी। अगर ये नियमों के साथ ही हुआ कार्य था तो फिर दो मही-, दो घंटे बाद आपने लौटा क्यों दिया? अपने नियम पर टिके रहते, लेकिन आपने दो घंटे बाद blue tick लौटा दिया। अरे सॉरी, हमसे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का blue tick हट गया था। और यह मुद्दा काफी ज्यादा वायरल हुआ और इस मुद्दे के अंदर मतलब काफी ज्यादा इनका जो आखिरी ट्वीट है वो जुलाई तेईस दो हजार बीस का है, एम वेंकैया नायडू जी का। 1.3 मिलियन फॉलोअर्स हैं, लेकिन इनके द्वारा एक्टिव ना रहने के कारण twitter का कहना है कि हमने हटा दिया था, लेकिन वापस इनको लौटा दिया गया कि साहब वापस ये तो वही हैं कि भाई हम इनको मतलब लौटा रहे हैं, ये काम हुआ। ऐसे ही मोहन भागवत जी जो हैं उनका वो हटा दिया गया। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके ट्वीट्स अभी तक भी twitter ने मतलब वो कर रखे हैं, blue tick कर रखे हैं। तो लोगों का कहना है, क्योंकि पूरा IT cell लग जाता है जांचने में कि क्या केवल इन्हीं के साथ हुआ या औरों के साथ भी हुआ, तो औरों के साथ अभी भी blue tick बरकरार है, है ना। जो लोग नहीं हैं उनके साथ भी blue tick बरकरार हैं। तो ऐसी स्थिति में ये बड़ा बवाल है। फिलहाल के लिए आप इतना समझ जाइए कि blue tick होता क्या है और blue tick जो है वो twitter का वेरीफाई करने का एक तरीका है, ठीक है ना। उम्मीद है आपको यह बात पूरी तरह से समझ में आ गई होंगी। twitter का जो वेरिफिकेशन है वो इन आधारों पर किया जाता है कि आप कौन हैं, क्या हैं, और ये blue tick की जो व्यवस्था है ये twitter की अपनी व्यवस्था है, कोई कानून नहीं है। लेकिन इसे जिस तरह से समझा गया वो था मेरे प्यारे साथियों कि ये एक प्रकार की व्यवस्था है। आपसे पूछा जाए कि सर ये क्या वाकई में हमारे लिए जानना जरूरी है, बिल्कुल क्यों जानना जरूरी है, इसको समझ लीजिए। जीएस पेपर थ्री के अंदर आपके लिखा हुआ है awareness in the field of information technology. आपसे सवाल पूछा जाता है कि साइबर फ्रॉड से कैसे बचा जाए, तो साइबर फ्रॉड से कैसे बचा जाए इसमें एक सबसे बड़ा तरीका है। तरीका क्या है कि अगर कंपनी खुद से किसी भी व्यक्ति के अकाउंट को वेरीफाई कर दे कि हाँ भाई ये Verified Account है, ये यही व्यक्ति है जो इस पर कार्य कर रहा है, तो ऑटोमेटिक बहुत सारे साइबर फ्रॉड बच जाएंगे बहुत सारे लोगों को। तो ये आपका एक बहुत बड़ा आंसर बनता है जिसमें आप लिख पाएंगे, कोई भी हो, जरूरी नहीं है कि आप पॉलिटिशियन हो, आप, आप स्टूडेंट भी हैं, लेकिन आपका ओरिजिनल अकाउंट है उसे वेरीफाई कर दिया जाए कि हाँ ये इनका ही है, हमने इसको कंफर्म कर लिया है, इनके एड्रेस से कंफर्म कर लिया है, फोन नंबर से कंफर्म कर लिया कि ये यही व्यक्ति है। तो ऐसी स्थिति में आगे से उसे लायबल बनाया जा सकेगा। मुझे ऐसा लगता है कि blue tick व्यवस्था सबको दी जानी चाहिए, ताकि कई लोग जो अपने नाम को शाहरुख खान बना लेते हैं, कई नमिता बबीता नेहा स्नेहा बनकर के जो लड़के जो हैं वो लड़कियां बने घूमते हैं, उन लोगों को पकड़ा जा सकेगा और फ्रॉड से बचा जा सकेगा, क्योंकि बहुत सारे इनोसेंट जो हैं वो इस डिजिटल फ्रॉड में फंस जाते हैं, ठीक है ना। हुई जाएगी। इसके अलावा Unacademy पर जो भी लाइव क्लासेस हैं, जो भी Unacademy पर एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं, वो सभी आपको एक ही क्लास में एक बार के सब्सक्रिप्शन में उपलब्ध हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप मेरे साथ जुड़ करके Unacademy पर कोर्स पढ़ना चाहते हैं एसएससी कैटेगरी में, तो एसएससी कैटेगरी के लिए करना क्या, कोई सी भी कैटेगरी में आप जाएं, पहले गूगल प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करें, वहां पर अपने नंबर से रजिस्टर करें। अगर आप एसएससी कैटेगरी में मेरे साथ पढ़ रहे हैं तो वहां पर चल रहा है स्टैटिक जीके, और स्टैटिक जीके में इंडियन पॉलिटी चल रही है बहुत डिटेल से। अगर आप उसे ज्वाइन करते हैं तो आपको करना क्या होगा कि ज्वाइन करते ही आप लोगों को गोल सेलेक्ट करना होगा। गोल सेलेक्ट किया एसएससी कैटेगरी, जैसे आपने गोल सेलेक्ट किया तो आपको यहां पर ऑप्शंस मिलेंगे। ट्वेल्व मंथ का पैंसठ सौ का, चौबीस महीने का अठहत्तर सौ का। रेफरल कोड लगाइए, टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ आपको क्लास मिल जाएगी, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जितने भी एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं उन सबकी क्लासेस मिल जाएंगी, प्रीवियस बैचेस सारे मिल जाएंगे। ऐसे ही यूपीएससी के कैटेगरी में है, आप गोल यूपीएससी सेलेक्ट करें, यूपीएससी सेलेक्ट करने के बाद में फिर आपको वहां पर ऑप्शंस दिए जाएंगे और उन ऑप्शंस को जब आप फॉलो करेंगे तो वहां पर फीस के साथ आपको ऑप्शनल भी देख लेना चाहिए, क्योंकि आपके जीएस प्लस ऑप्शनल की जो फीस है उसमें अभी 25% डिस्काउंट चल रहा है।
और एडिशनल अंकित टेन लगाने से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट और मिलता है, यानी कि जो कोर्स सतहत्तर हजार का था वो आपको फिफ्टी थ्री थाउजेंड में उपलब्ध हो जाता है, है ना। इजी ईएमआई ऑप्शंस हैं और साथ में Unacademy के द्वारा आपको कंटेंट लिखित में किताबों के रूप में भी डिलीवर किया जा रहा है। तो इतनी सारी चीजें आपको एक ही जगह उपलब्ध हो जाती हैं। अगेन वही वाली बात, जितनी भी एडुकेटर्स पढ़ा रहे हैं उन सबकी क्लास आपको मिल जाती है। रेफरल कोड अंकित टेन लगा करके आप इसे यूज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं मेरे मतलब Telegram channel Ankit Avasthi sir पर। इस क्लास की पीडीएफ आपको वहां मिल जाएगी, जितने भी क्लास के नोटिफिकेशन हैं सारे आपको यहां प्राप्त हो जाते हैं। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।